सो हेलो व्हाट्सअप, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सबका टू दिस रिवीजन वीडियो, जहां हम रिवाइज करेंगे बहुत ही प्यारा क्यूट सा topic of ICAI professional ethics, that is NOCLAR. अब सर ये जो NOCLAR है इसके ऊपर आईसीएआई का काफी फेवरेटिज्म बना हुआ है। हर अटेम्प्ट में ऑलमोस्ट प्रोफेशनल एथिक्स में एक Question NOCLAR का आ जाता है। इवन जो आपका एमटीपी आया अभी नवंबर 24 एग्जाम्स का, उसमें भी NOCLAR का Question था। अब सर NOCLAR का क्या मतलब है? सिंपल सी बात है, non compliance with laws and regulation. Sir हम लॉज एंड रेगुलेशन की बात ऐसे 250 में भी करते हैं, यहां भी करेंगे, दोनों में फर्क क्या है? Just give me 5 minutes and सारी की सारी बातें आपको क्लियर हो जाएंगी। अच्छा हाँ, वीडियो पे आगे बढ़ने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक जरूर कर देना सो that ये बाकी CA final स्टूडेंट्स तक भी पहुंच सके। अब सर जब आप सीए बनते हो तो आपका दो ऑप्शन रहते हैं, या तो आप प्रैक्टिस करो या जॉब। जो सीए प्रैक्टिस करते हैं उनको कहते हैं सीए इन प्रैक्टिस, वो क्लाइंट्स को सर्व करते हैं। जो सर्विस में वो किसको सर्व कर रहे हैं? एम्प्लॉयर को। अब एक बात समझना, इनको क्या मिल गया? इनको एक non compliance with laws and regulation मिल गई। अब सर NOCLAR होता क्या है? तो इसको भी इन लोगों ने डिफाइन किया है, this is an act of omission और कमीशन। ओमिशन और कमीशन का मतलब है एक कंपनी को टीडीएस अगले महीने की 7 तारीख को डिपॉजिट कराना है, तो या तो उन्होंने डिपॉजिट ही नहीं कराया या डिले कर दिया इन डिपॉजिटिंग या गलत अमाउंट डिपॉजिट कर दी। तो अगर ओमिट किया नहीं किया, अगर कमीशन करी गलत किया, दोनों ही केसेस में चाहे जानबूझ के करे या unintentionally, which is against the law, which is contrary to the law, उसको हम non compliance with laws and regulation बोल देंगे। तो ये डेफिनेशन बस आपने समझ के चलनी है। अब अगला सवाल, सर ये non compliance with laws and regulation करी किसने? उसी ने जिसके लिए आप काम कर रहे हो। अगर सीए इन प्रैक्टिस हो तो आपके क्लाइंट ने, अगर सीए इन सर्विस हो तो आपके एम्प्लॉयर ने। तो या तो क्लाइंट और एम्प्लॉयर ने या फिर उनके अंदर के जो बदमाश बैठे हैं। अब लेवल बाय लेवल चलना, सबसे नीचे कौन होते हैं? एम्प्लॉइज। एम्प्लॉइज के ऊपर मैनेजमेंट, मैनेजमेंट के ऊपर कौन ओवरसाइट करता है? टीसीडब्ल्यूजी। तो जो एम्प्लॉइज है, मैनेजमेंट है और टीसीडब्ल्यूजी, इन्होंने कोई non compliance with laws and regulation करी है। अब एक लेवल और आगे चलते हैं। सर एक बात बताओ, हमको करना क्या है? अगर हमको कोई non compliance with laws and regulation मिल जाती है तो हमको क्या एक्शन लेने हैं? यही सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है इस टॉपिक का। तो ये कहता है, एग्जाम्पल से समझना, आपका जो क्लाइंट है या फिर आपका जो एम्प्लॉयर है, आप किसी लिस्टेड एंटिटी के लिए काम कर रहे हो, वो लोग क्या कर रहे हैं पता है? इनसाइडर ट्रेडिंग। वो कहीं ना कहीं इनसाइडर ट्रेडिंग कर रहे हैं, which is prohibited under SEBI act 1992। तो सबसे पहले मुझे बताओ, तुमको सेबी एक्ट 1992 आता है? उसके प्रोविजन आते हैं? बोलो नहीं सर। सर हमको नहीं आते, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे? वही जो ऐसे 250 में करते थे, जब भी कोई नॉन कंप्लायंस की खुशबू आए या नॉन कंप्लायंस मिले तो अपन क्या करते हैं? अंडरस्टैंड द मैटर. आपने सबसे पहले मैटर को समझना है, फिर उसके बाद एड्रेस करके चलना है कि मुझे करना क्या है। सो सबसे पहले अंडरस्टैंड किया, then address the matter. Address the matter यानी what are the actions that you as a chartered accountant need to take. Sir हमको नहीं पता हमको क्या एक्शन लेने चाहिए, क्या हमको इसके लिए लीगल एडवाइस ले लें? हाँ, आप एक लीगल एडवाइस ले सकते हो। तो सबसे पहले मैटर को समझो, फिर एड्रेस करने के लिए आपने ली एडवाइस। जैसे ही मैंने एडवाइस ली, मुझे बताया गया कि इसके बारे में ना सेबी को बताओ, इसके बारे में सेबी को बताओ, यानी जो आपने मैटर एड्रेस करने के लिए एक्शन लिए थे, अब आपको क्या लेना पड़ेगा? Further action. ये फर्दर एक्शन क्या है? वही जो बात मैंने आपको बताई, disclose to the appropriate authority. Example हमारे केस में सेबी, हम इसके बारे में सेबी को बताएंगे। बात समझ आती है? आती है सर। सर क्या सेबी को हर छोटी मोटी गलती बताएंगे या बड़ी बड़ी गलतियां? बड़ी बड़ी गलतियां। तो ये कहता है आप छोटी मोटी नॉन कंप्लायंस, छोटी मोटी ब्रीच नहीं बताओगे, इमिनेंट ब्रीच बताओगे। सारे बच्चे बोलो मेरे साथ, इमिनेंट ब्रीच बताएंगे, यानी अगर कोई ऐसी चीज हुई है जिससे कंपनी को बहुत ज्यादा दिक्कत आ सकती है, financially, non financially. Sir financially क्या दिक्कत आएगी? पेनल्टी लगेगी। नॉन फाइनेंशियली क्या दिक्कत आएगी? अगर आपको पता चले इन्फोसिस, टीसीएस, इस तरह की बड़ी बड़ी कंपनीज में इनसाइडर ट्रेडिंग हो रही है, क्या मैं बोल दूं कंपनी का नाम बदनाम हो जाएगा? हाँ। तो ये जो बदनामी होगी, this is a non financial serious consequence. तो ध्यान रखना, जब आप डिस्क्लोज की बात करोगे तो हर ब्रीच मत डिस्क्लोज करके आ जाना बाबू, आपने सिर्फ सीरियस कॉन्सिक्वेंसेस डिस्क्लोज करके चलने हैं। एंड लास्ट में वही जो एक हर ऑडिटर का जन्म सिद्ध अधिकार होता है, डॉक्यूमेंटेशन। अब डॉक्यूमेंटेशन क्या करना है कि इन दोनों ने क्या किया और तुमने क्या किया, इन दोनों ने क्या किया और तुमने क्या किया। सर ये दोनों कौन है? वही बदमाश, मैनेजमेंट और टीसीडब्ल्यूजी। इन दोनों ने मैटर पे कैसे रिस्पॉन्ड किया, फिर आपने एज अ अकाउंटेंट क्या एक्शन लिए, ये एक्शन किस पे बेस्ड होंगे? आपके जजमेंट और डिसीजन मेकिंग पे। तो जो भी आपका एक्शन, जजमेंट और डिसीजन है उसको डॉक्यूमेंट कर लेना। ये basically third party test pass करना चाहिए। सर आपने क्या बोला? थर्ड पार्टी टेस्ट पास करना चाहिए। थर्ड पार्टी टेस्ट का मतलब है क्या एक थर्ड पार्टी करती अगर ये दिक्कतें होती। So this your actions, judgement and decisions should pass a third party test. Got it? अब ये जो आप दोनों ने किया है मिलके, क्या आप इससे सेटिस्फाइड हो? क्या आप इससे सेटिस्फाइड हो कि जो पब्लिक को लेके आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो आपने अच्छे से निभा दी? तो अगला पॉइंट ये कहता है, is the accountant satisfied about the public responsibility being fulfilled? क्या ये बेसिक बातें क्लियर हैं? हाँ सर, ये बेसिक बातें हमको एकदम बढ़िया तरीके से क्लियर हैं। अब सर इसके बाद एक टॉपिक आता है, क्या ये जो NOCLAR वाले प्रोविजंस हैं to report the matters, to disclose the matter, ये सारे चार्टर्ड अकाउंटेंट्स पे एप्लीकेबल है? Answer is no. हमारा जो सीए एक्ट है 1949, इसमें जो काउंसिल है इसने डिसाइड किया कि ऑल ओवर द वर्ल्ड तो ये सारे अकाउंटेंट्स पे एप्लीकेबल होते हैं, सारे असाइनमेंट्स पे एप्लीकेबल होते हैं, बट जब इंडिया की बात होगी तो हम लिस्टेड एंटिटीज पे फोकस करेंगे। तो ये कहता है as a CA in practice, अगर आप ऑडिट कर रहे हो, मतलब रिव्यू के केस में ये एप्लीकेबल नहीं है, अदर अश्योरेंस एंगेजमेंट पे एप्लीकेबल नहीं है, सिर्फ और सिर्फ ऑडिट पे। और ऑडिट भी किसका? लिस्टेड एंटिटी जो इंडिया में लिस्टेड है, यानी listed on a recognised stock exchange in India, तो ये एप्लीकेबल होगा। पर इन्होंने बोला सर लिस्टेड एंटिटीज तो बढ़ती जा रही हैं, जो एंटिटीज इंडिया में लिस्टेड है रिकॉग्नाइज स्टॉक एक्सचेंज पे तो बढ़ती जा रही है, तो सभी ऑडिट पे एप्लीकेबल हो जाएगा। तो just for the transitionary provisions अभी आज की डेट में उन्हीं लिस्टेड एंटिटीज पे एप्लीकेबल है जिनका नेटवर्थ 250 करोड़ है। सारे बच्चे बोलो मेरे साथ, 250 करोड़ है। एक और बार, 250 करोड़ है। 250 का मतलब है net worth is greater than equal to 250 crore. Got it? Got it sir. But sir जब बात आई इंप्लॉइज की, तो इन्होंने कहा इंप्लॉइज को सबको उठा लो, इंप्लॉइज को सबको उठा लो, जो भी लिस्टेड एंटिटी का इंप्लॉय है उसको उठा लो। तो जूनियर जूनियर इंप्लॉय कहते हैं यार हमसे मत बोलो, ठीक है, ये बड़े बड़े लोगों के ऊपर डालो। तो हमने कहा ठीक है जूनियर वालों को हटा देते हैं, सीनियर वालों को उठा लेते हैं। तो जो सीनियर प्रोफेशनल अकाउंटेंट्स है, जिनको आप प्यार से बोलते हो कि managerial persons, directors, officer, senior employees, उनके ऊपर ये एप्लीकेबल है अगर वो लिस्टेड एंटिटी के एम्प्लॉय है। क्या ये बेसिक बात समझ आती है? आती है सर। अब छोटी छोटी बातें मैं आपको और बताता हूँ। क्या जो पर्सनल मिसकंडक्ट होता है कंपनी के लोगों का, क्या वो भी इसमें कवर होगा? आंसर इज नो। तो अगर सपोज मैं एक सीए डायरेक्टर हूं कंपनी में और मैं सीईओ के साथ गाड़ी में जा रहा हूं, सीईओ गाड़ी चला रहा है और उसने गाड़ी चलाते चलाते मान लो एक्सीडेंट कर दिया या रेड लाइट स्किप कर दी, अब जो सीईओ की गाड़ी पे चालान लग रहा है, क्या ये कोई उसका कंपनी से लेना देना है? नहीं सर, ये तो पर्सनल मिसकंडक्ट है which is unrelated to business. तो अगर सीईओ के ऊपर ट्रैफिक चालान आ गया बड़ा वाला, तो ये NOCLAR के प्रोविजंस में कवर नहीं होगा बाबू, ठीक है सर। प्लस क्या मुझे एज अ सीए लॉ की एक्सपर्टीज की रिक्वायरमेंट है to deal with this provision? Answer is no. जितना लॉ सीए कोर्स में सिखाया गया उतना काफी, उतना ही आपको अपने साथ लेके जाना है फॉर डूइंग द ऑडिट, ठीक है सर। अब सर एग्जाम्पल्स दे दो NOCLAR के छोटे छोटे प्यारे प्यारे। तो सिंपल सी बात है, सबसे पहले इन्होंने बैंकिंग सेक्टर उठाया बिकॉज वहां पे सबसे ज्यादा नॉन कंप्लायंसेज हो रही है, वहीं सारे फ्रॉड और ब्राइबरी हो रहे हैं। तो इन्होंने कहा बैंकिंग और अदर फाइनेंशियल सर्विसेज। अब बैंक्स में जनरली कौन से चीजें दिक्कतें आती हैं? Fraud, corruption, bribery. Plus banks के थ्रू हवाला ट्रांजैक्शन होती है जिसको आप बोलते हो मनी लॉन्ड्रिंग। तो मनी लॉन्ड्रिंग और टेररिस्ट फाइनेंसिंग। तो इन तीन पॉइंट्स को एकदम फ्लो में ध्यान रखना। बैंक्स, बैंक्स में फ्रॉड, फ्रॉड के साथ और क्या होता है, मनी लॉन्ड्रिंग और टेररिस्ट फाइनेंसिंग। अब अदर फाइनेंशियल सर्विसेज क्या क्या मिलती है बैंक से मुझे? सर वो आपको स्टॉक ट्रेडिंग में अलाउ करते हैं। तो अगला नॉन कंप्लायंस हो सकता है सिक्योरिटीज मार्केट और trading, example insider trading which is also non compliance with laws and regulation. तो ये कुछ एग्जांपल्स आपने ध्यान रख के चलने हैं। अब सर कुछ एक्सेप्शंस हैं क्या NOCLAR की जो आपको डिस्क्लोज करने की जरूरत नहीं है? Answer is yes. If there is a personal misconduct जो मैंने आपको अभी बताया वो डिस्क्लोज करने की नीड नहीं है। If something is against the law, contrary to the law, वो भी आपको डिस्क्लोज करने की जरूरत नहीं है। अब आता है लास्ट में आईसीएआई का फेवरेट Question जो अभी मई 24 एग्जाम्स में इन्होंने पूछा, एसए 250 वर्सेस NOCLAR, दोनों में डिफरेंस क्या है? तो सबसे पहला डिफरेंस ये कहता है एप्लीकेबिलिटी। जो एसए 250 है नाम ही क्या है, स्टैंडर्ड ऑन ऑडिटिंग, तो वो एप्लीकेबल किस पे? ऑडिट ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट। जब मैं बात करता हूं NOCLAR की, तो NOCLAR तो सर सारे प्रोफेशनल अकाउंटेंट्स पे एप्लीकेबल है, चाहे आप इन प्रैक्टिस हो चाहे आप इन सर्विस हो। सर अभी तो कह रहे थे लिस्टेड एंटिटी, वो 250 करोड़ का आपने प्रोविजन बताया था ऑडिट का, वो यहां पे नहीं लिखना, वो यहां पे नहीं लिखना, बस वो ऊपर के लिए ही है, ठीक है, वो एमसीक्यू वगैरह के लिए, केस स्टडी के लिए। अगर आपसे सिंपल सीधा साधा डिफरेंस पूछे तो ज्यादा नॉलेज मत झाड़ के आना, बस इतनी सी बात लिख के आना, ठीक है सर। फिर उसके बाद सर दूसरी चीज क्या है कि लॉ की बात है तो कौन से लॉज को कवर करता है? तो ऐसे 250 में तो हमने ऑलरेडी पढ़ लिया, दो तरह के लॉज होते हैं जिनका डायरेक्ट इफेक्ट है फाइनेंशियल स्टेटमेंट में, उस पर हमको चाहिए सफिशिएंट एंड अप्रोप्रिएट एविडेंस। जो अदर लॉज अफेक्ट करते हैं ऑपरेशंस को, उनमें हमको क्या चाहिए होता है, उनकी पेनल्टी वगैरह को हमको ध्यान में रखना पड़ता है कि अगर कोई नॉन कंप्लायंस हुई तो उसका पेनल्टी का प्रोविजन बनना चाहिए। तो ये दो तरह के लॉज की बात करता है, ऐसे 250 डायरेक्ट और अदर्स। NOCLAR भी यही कहता है, NOCLAR भी सिमिलर है ऐसे 250 से इस पॉइंट तक, बट NOCLAR फोकस करता है serious harms, serious consequences of imminent breach. तो ये कहता है हम उन नॉन कंप्लायंस पे फोकस करते हैं विच कॉज, सर क्या कॉज करते हैं, सब्सटेंशियल हार्म फाइनेंशियल और नॉन फाइनेंशियल टर्म्स में। तो दो बातें आपको ध्यान रखनी है, अभी तक बताओ मैंने क्या क्या बताया, एप्लीकेबिलिटी, और उसके पहले मैंने क्या बताया था सर, एप्लीकेबिलिटी के बाद आपने लॉ बता दिया। अब तीसरी चीज है क्या ये स्टेक होल्डर्स को डिफाइन करता है? यानी लॉज को तो डिफाइन करता है, बट क्या ये स्टेक होल्डर्स को भी डिफाइन करता है? तो अगर ऐसे 250 की बात की जाए तो वो स्टेक होल्डर्स को डिफाइन नहीं करते, बट जब मैं NOCLAR की बात करता हूँ तो ये कहते हैं हाँ स्टेक होल्डर्स हैं, अंदर वाले बाहर वाले। कंपनी के अंदर होते हैं एम्प्लॉइज, बाहर होते हैं जिनसे पैसा आता है, इन्वेस्टर्स, क्रेडिटर्स और जनरल पब्लिक, ठीक है। <coughs> सॉरी। अब सर लॉज में डिस्क्लोज भी तो करना होता है, तो इन दोनों पॉइंट्स को साथ ध्यान रखना। ऐसे 250 कहता है कि हमको कोई डिस्क्लोज वगैरह नहीं करना अप्रोप्रिएट अथॉरिटी को। सर क्यों झूठ बोल रहे हो, हमने जब ऐसे 250 पढ़ा था हमने ये बात पढ़ी थी कि कई बार हो सकता है there is a need to report to parties outside entity. ICAI कहता है भूल जाओ उसको, भूल जाओ उसको। जब आप NOCLAR पढ़ते हो तो आप ऐसा मानो आपने नहीं पढ़ा ऐसा कुछ, ठीक है। तो जब मैंने आपको NOCLAR वाली बात बताई तो मैंने क्या बोला, NOCLAR में कोई NOCLAR कहता है ऐसे 250 में डिस्क्लोज वाली बात नहीं लिखी है, तो सर हम भी मान लेंगे नहीं लिखी है, थोड़ी देर के लिए मान लेते हैं। बट जब NOCLAR की बात है तो ये कहता है हाँ अगर कोई इमिनेंट ब्रीच है तो उसके बारे में आप मैनेजमेंट और टीसीडब्ल्यूजी को तो बताओगे ही, प्लस जरूरत पड़ी तो आप अप्रोप्रिएट अथॉरिटी को भी बता के चलोगे। तो यही आपने चार बातें ध्यान रखनी है, एप्लीकेबिलिटी, लॉज को डिफाइन किया, लॉज से रिलेटेड एक और पॉइंट ध्यान रखना, इमिनेंट ब्रीच का डिस्क्लोजर, एंड लास्ट में सिर्फ लॉज को डिफाइन नहीं किया, स्टेक होल्डर्स को भी डिफाइन किया है। अब सर एक मजा आ जाए अगर आप इसका ना हमको Question बैंक का जो प्यारा Question है वो भी करा दो, तो फटाफट अपने Question बैंक पे आओ। Question नंबर 1 एक बार देखते हैं सर इस केस में क्या हो रहा है, सारे बच्चे मेरे साथ चलना। ये कहता है एक लिस्टेड कंपनी है, ठीक है सर, इस लिस्टेड कंपनी ने क्या लिया, पॉल्यूशन क्लियरेंस सर्टिफिकेट लिया गंदे गंदे तरीकों से, अनफेयर मीन से। अब ये लोग क्या कर रहे हैं, ब्रीच ऑफ लॉ। क्या मैं बोल दूं NOCLAR हो गया? हाँ सर। सर इनको सर्टिफिकेट मिला कैसे? इन्होंने घूस खिलाई है, 10.25 लैक्स की घूस खिलाई है for arranging the clearance certificate unlawfully. अब समझना करना क्या है, आप हो director finance who is a chartered accountant, तो मुझे बताओ आपके क्या एक्शन और रिस्पॉन्सेज होने चाहिए as a director finance CA Rahul जब आप ये NOCLAR देखते हो। तो सारे बच्चे मुझे बताना, अगर मैं फैक्ट्स ऑफ द केस देखूं तो क्या NOCLAR एप्लीकेबल है? मैं कौन हूं? डायरेक्टर फाइनेंस यानी सीनियर प्रोफेशनल अकाउंटेंट। हाँ। क्या लिस्टेड कंपनी है? हाँ। अगर कुछ नहीं लिखा तो मान के चलो listed in India, director finance भी बन गया, लिस्टेड इन इंडिया कंपनी का भी। तो क्या NOCLAR एप्लीकेबल हो गया? Answer is yes. अब क्या सर ये सब्सटेंशियल हार्म कॉज करता है? मैं बोलता हूं हाँ, इसके सीरियस कॉन्सिक्वेंसेज हो सकते हैं, सब्सटेंशियल हार्म हो सकते हैं फाइनेंशियल नॉन फाइनेंशियल टर्म्स में। अब अपने रिस्पॉन्सेज बताओ। सर हमको सेबी एक्ट नहीं आता, पहले समझेंगे, फिर मैटर को एड्रेस करने के लिए क्या ली, थर्ड पॉइंट में एडवाइस ली। एडवाइस लेते ही पता चला सेबी को बताना है। सर सेबी को बताना है यानी further action, disclose the matter to appropriate authority. 5 point हो गए। अब जैसे ही डिस्क्लोज करने जाएंगे सारी बातें नहीं बताएंगे, इमिनेंट ब्रीच और लास्ट में डॉक्यूमेंटेशन। तो यही आपके सारे पॉइंट्स आपने यहाँ पे कवर करके चलने हैं। आपके आंसर में हो सकता है ये लिखा हो कि सीनियर प्रोफेशनल अकाउंटेंट्स पे एप्लीकेबल of listed entity having net worth, ये नेटवर्थ ऑफ 250 करोड़ और मोर को काट देना, दिस इज नॉट एप्लीकेबल, ठीक है। और आखिरी में आपने यही पांच स्टेप्स लिख के चलने हैं। सो अराउंड 12 मिनट्स लग गए हमको, 12 minutes 30 seconds in recording this revision, but I hope it was useful for all of you. काफी ज्यादा आपको मजा आया एंड नोक्लार के जो प्रोविजन है क्रिस्टल क्लियर हो गए। अच्छा, कई बच्चों के मन में आता है सर हम के कैसे पता चलेगा इस Question में नोक्लार आएगा? आईसीएआई लास्ट लाइन में आपको इंडिकेशन दे देता है कि आपने ऐसे 250 के हिसाब से नहीं, नोक्लार के हिसाब से अपना आंसर लिख के चलना है। अगर वीडियो अच्छी लगी तो do give it a like and yes stay subscribe to the channel for more such videos. लगे रहो मित्रों, लगे रहो।